कैसे आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो दोस्तों आज ये गोल्ड का हम लोग डेली forecast करेंगे और जानेंगे कि गोल्ड में आज क्या क्या हो सकता है, कहाँ से आप सेल कर सकते हैं, कहाँ से आप बाय कर सकते हैं जिससे आपको ज़्यादा ज़्यादा प्रॉफिट हो सके। आज के इस वीडियो में उन सारे लेवल को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जो भी दोस्तों लेवल आएगा मैं उन सारे लेवल आज उन सारे लेवल को मैं आज आप लोग को बताऊँगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा लास्ट तक और जो भी मैं लेवल बताऊंगा उन सारे लेवल को आप लोग नोट करके रखिएगा ताकि दोस्तों जब भी उस लेवल पे मार्केट आए तो आप लोगों को सेल और बाय करने में आसानी हो सके। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम लोग जो कल forecast किए थे उसका एक बार रिजल्ट हम लोग देखते हैं कि उसका रिजल्ट क्या आया है। दोस्तों जब मैं कल forecast कर रहा था तो मार्केट करीब इधर कहीं पे खड़ी थी और मैं जो कि जब forecast कर रहा था तो मैंने जो कि दो सेलिंग एरिया बताया था, जो कि स्ट्रॉन्ग सेलिंग जोन जो कि मतलब बताया था ये 88 के आसपास से, और दूसरा सेलिंग जोन में जो कि 82 या फिर 84 के आसपास से करीब मैंने बताया था, मुझे इतना याद नहीं, ठीक है। तो अब मान लीजिए अगर इधर से हम इधर मार्केट 82 के आसपास से अगर मार्केट थोड़ा सा ऊपर गई हालांकि, तो अगर कोई 82 से भी अगर किया होगा तो मान लीजिए यहाँ से देख सकते हैं कितना पिप्स आपकी गेन किए हैं, करीब करीब 220 पिप्स के आसपास में मार्केट यहाँ पे दी है। उसके बाद ये एक मैंने स्ट्रॉन्ग बाइंग जोन भी बताया था और देखें तो एग्जैक्ट इसी एरिया को सबसे पहले मार्केट ने टेस्ट किया और यहाँ पे कितना दिया आपको 140 पिप्स के आसपास में, ठीक है। इसके बाद मार्केट ने इस लो को स्वीप किया, लो को स्वीप करने के बाद कितना अभी तक अभी तक दे रही है आप देख सकते हैं 110 पिप्स यहाँ पे मार्केट अभी भी दे के ऊपर से आ रही है। तो ऐसा नहीं है कि मार्केट चलने के बाद ये सारा कुछ मैं बता रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप मेरा जो भी forecast है आप जा कर के उन सारे forecast को आप लोग देख सकते हो और आप खुद ब खुद चेक कर सकते हो कि मेरा जो एक्यूरेट एनालिसिस मैं बोलता हूँ बार बार वो ऐसा क्यों मैं बोलता हूँ, आपको खुद ब खुद आइडिया हो जाएगा। तो चलिए करते हैं आज गोल्ड में क्या क्या हो सकता है, कहाँ से आप सेल करेंगे, कहाँ से आप बाय करेंगे जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो सके। तो दोस्तों forecast करने से पहले सबसे पहले एक बार हम लोग जाएंगे फॉरेक्स फैक्ट्री को देखेंगे कि आज कौन सी न्यूज़ेस आ रही हैं, क्योंकि दोस्तों मेरे ख्याल से आज जो है कि बड़ी न्यूज़ेस हैं तो आज मार्केट में आपको बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको फॉरेक्स फैक्ट्री ओपन कर रहा हूँ और फॉरेक्स फैक्ट्री ओपन करने के बाद आज है बुधवार का दिन, ठीक है। तो आज है जो कि 18 सितंबर और जो कि ये जो न्यूज़ेस आ रहे हैं तो यहाँ पे देखेंगे तो आज है जो कि साढ़े ग्यारह बजे जीबीपी का न्यूज़ है जो कि सीपीआई न्यूज़ आ रही है और शाम को छः बजे जो कि दो शाम को छः बजे की बिल्डिंग परमिट जो कि एक मीडियम इम्पेक्ट न्यूज, इसके बाद आठ बजे भी मीडियम इम्पेक्ट न्यूज जो यूएस का xauusd का। उसके बाद साढ़े साढ़े ग्यारह बजे रात को फेडरल फेडरल फंड रेट है, एफएमसी इकोनॉमिक्स प्रोजेक्शन है, एफएमसी स्टेटमेंट है। तो आज का दिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होने वाला है गोल्ड के लिहाज से। और आज ही के दिन थर्सडे में देखेंगे तो जो कि बारह बजे फिर जो कि xauusd का जो कि एफएमसी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, यानी इसका जो कि एशिया सेशन में आपको जो कि कल जो कि एशिया सेशन में इसका जो कि आपको इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। तो आज का भी दिन गोल्ड के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज गोल्ड में क्या हो सकता है, चलिए मैं उन सारे लेवल को आपको बता रहा हूँ। और दोस्तों जो भी मैं लेवल बताऊँ उन सारे लेवल को आप नोट करके रखेंगे तभी दोस्तों जो कि आपको प्रॉफिट कर पाएंगे, ठीक है। तो आज बढ़ते हैं कि गोल्ड में क्या क्या आज हो सकता है। तो चलिए मैं अब आपको बता दे रहा हूँ। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले हम लोग जाएंगे और जाएंगे देखेंगे डेली में क्या सिचुएशन बनी हुई है। तो डेली में आप देखेंगे तो यहाँ पे सेल का साइन तो मार्केट ने करीब दे दिया है, लेकिन चूँकि हम लोग इंट्राडे ट्रेडर हैं तो हम लोग को सब कुछ देखना होता है, ठीक है। तो मैं एक चीज़ यहाँ पे देख रहा हूँ, मैं एक बार थ्री आवर्स को भी देख लूँ, उसके बाद मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दूँ। आज मार्केट फ़िलहाल टेक्निकली सो सेल है, हालांकि फंडामेंटली कुछ भी हो सकता है। तो चलिए मैं उन सारे लेवल को आपको अब बता दे रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आज स्ट्रॉन्ग सेलिंग जोन की बात करते हैं तो ये जो एरिया है एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग जोन आज के लिए हो सकता है। और यहाँ से आती है तो यहाँ पे कंफर्मेशन दे करके आप एक अच्छी सेलिंग ढूंढ सकते हैं। और अगर इसके ऊपर की हम बात करते हैं तो ये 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 वैसे ये सारे एरिया जो कि ऊपर के सेलिंग सेलिंग के लिए बेस्ट है, लेकिन ज़्यादा पॉसिबल है कि इस वाले एरिया से मार्केट फॉल कर सकती है, ठीक है। अगर छोटा टाइम फ्रेम है और लेटेस्ट में हम सेलिंग की बात करते हैं तो ये एक लेटेस्ट सेलिंग यही है, लेकिन आप यहाँ से भी सेल ले सकते हैं, लेकिन बिल्कुल छोटा सा ऐसे लगा करके आप एंट्री यहाँ से भी बना सकते हैं, चूँकि ये बड़ा टाइम फ्रेम है, एच वन इसका सेल बना चुका है, ठीक है। तो आप यहाँ से भी एंट्री ले सकते हैं और एक ट्रैपिंग भी हो सकता है कि सेलिंग की जगह जाके बाइंग का सिग्नल दे रहा है, तो ये एक ट्रैप भी हो सकता है, ठीक है। जिसको ट्रैप आता हो वो समझ सकता है, ठीक है। तो ये कुछ सेलिंग लेवल जो कि मैंने तीन सेलिंग लेवल आपको बता दिए हैं, आप डायरेक्ट यहाँ से एंट्री भी ले सकते हो, लेकिन एसएल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। इसके बाद अगर हम एक जोन की बात करते हैं तो वो जोन आपको एक मिलता है बल्कि मैं एच वन में ही वो आपको जोन बता दे रहा हूँ, ठीक है। ये वाला जोन अभी भी वैलिड है, ठीक है, और ये अभी भी टेस्ट नहीं है, तो यहाँ से भी आप बाई देख सकते हैं। और स्ट्रॉन्ग अगर हम बाइंग जोन की बात करते हैं तो ये वाला तो एरिया बिल्कुल सेफ है, ठीक है, जो थर्टी वन के आसपास में मेरे ख्याल से है, मैं देख लूँ एक बार। इस वाले एरिया से जब इसका रिटेस्ट होता है तो आप दोस्तों जो कि यहाँ से आप बाई ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कंफर्मेशन देखना भी ज़रूरी है। और थोड़ा सा अगर और भी अगर नीचे आती है तो मैं एक चीज़ और भी आपको बता दूँ, मैं फिफ्टीन मिनट में जाता हूँ। अगर बहुत ज़्यादा नीचे आती है तो इन सारे एरिया से आपको आज बाई देखने को मिल सकता है, लेकिन इतना चांसेस है नहीं कितना नीचे आए, लेकिन जो भी एरिया बनता है मेरा काम है आप लोग को बताना, तो आप लोग इन सारे एरिया को आप लोग नोट करके रखिएगा। और जब भी इन सारे एरिया पे मार्केट आती है तो आप लोग सेल और बाय करने का प्रयास कीजिएगा। और दोस्तों जो भी आप लोग वीडियो देखते हैं, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, लाइक नहीं करते हैं, आप लोग मुझे बताइए कि जो एनालिसिस करता हूँ वो कैसा रहता है, आप लोग प्रॉफिट करते हैं कि नहीं करते हैं, आप लोग मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताया करें, ठीक है। अब चलिए बढ़ते हैं G P J P Y की तरफ। और G P J P Y को भी हम लोग पास देख ले रहे हैं कि G P J P Y में क्या कुछ हो रहा है। तो G P J P Y के लिए सबसे पहले हम लोग जाते हैं इधर, तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखेंगे तो यहाँ पे मैंने कुछ ये बाइंग जोन बताए थे और एक मैंने सेलिंग जोन बताया था। हालांकि मार्केट यहाँ से कुछ सेलिंग दिया, उसके मार्केट फिर ऊपर चली गई, तो कंफर्मेशन भी देखना बहुत ज़रूरी है। और स्ट्रॉन्ग सेलिंग जोन जो कि मैंने ये बताया था, तो मैं आज जो कि गोल्ड के लिए मैं एक चीज़ आपको बता दूं, गोल्ड में आज आप लोग इस सेल इस बार एरिया से आप सेल करते हैं तो एक बड़ी सेलिंग आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आप लोग इस एरिया का वेट करें, अगर मार्केट इस एरिया में जाती है तो आप लोग इसको यहाँ से ट्राई कर सकते हो, शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। और मुझे पूरा उम्मीद है कि इस एरिया में ज़रूर जाएगी मार्केट, ठीक है। और उसके बाद इसका जो फर्स्ट टेक प्रॉफिट रहेगा ये रहेगा, मैं आपको टेक प्रॉफिट भी बता दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद सेकेंड ये और थर्ड ये, ठीक है। तो इस वाले एरिया से आप लोग G P J P Y में सेल कर सकते हो। और बढ़ते हैं अभी यू एस I की तरफ, यू एस I में क्या कुछ है। तो यू एस I को अगर हम देखते हैं तो जी यू एस I को मैंने इस एरिया से बाई बताया था और आप देख सकते हैं कि इसी एरिया से थोड़ा सा नीचे आई है और मार्केट उस एरिया को टेस्ट करके ऊपर फ़िलहाल के लिए जा रही है। और इसका स्ट्रॉन्ग सेलिंग जोन की बात करें तो ये है, और यहाँ पे भी सेलिंग का साइन दे, लेकिन मैं बोलूँगा नहीं अभी सेल करने के लिए, आप इस एरिया का वेट करें, ठीक है। अभी इसको ऊपर जाने दें। अगर बा लेटेस्ट बाइंग जोन की हम बात करते हैं तो एक चीज़ है, एक चीज़ है मैं देख लूँ एक बार, इसका लो अगर हंट होता है तो फिर से आप यहाँ से बाई देख सकते हैं, लेकिन आप लोग बाई ही फ़िलहाल देखेंगे साल में ऊपर जाती है तो आप लोग सेल करें। बीटीसी को देखते हैं तो बीटीसी में तो बीटीसी भी बाई है और इसका डेली कैंडल एक बार हम लोग देखते हैं डेली में। अच्छा जी, बीटीसी अगर इस एरिया में मिलती है ना, जो मैंने वीकली forecast किया था sixty three thousand three three zero और sixty three thousand nine five seven के एरिया में, तो आप यहाँ से एक बड़ी सेलिंग सोच सकते हैं, ठीक है। और अगर आज की हम बात करते हैं तो आज के लिए तो इसमें यहीं से मूव कर रही है, लेकिन मैं चाहूँगा थोड़ा सा नीचे अगर आती है इन सारे एरिया पे तो आप बाय देख सकते हैं कंफर्मेशन के साथ, बिना कंफर्मेशन का कुछ भी नहीं होता है, तो इसका आप लोग को बिल्कुल ध्यान देना है। और ऊपर जाती है तो बिंदास यहाँ से आप लोग सेल ले सकते हैं। तो ये कुछ लेवल थे जो कि मैंने सारे लेवल आपको बता दिए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इससे क्या होगा दोस्तों, आगे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा।